बीजेपी और दूसरी पार्टियों में सबसे बड़ा फर्क एप्रोच का है बीजेपी आने वाले 25 साल में विक्षिद भारत के रोड में परकाम कर रहा है आप देखें हमारे जो विरोधी है उनका क्या एजंडा है? उनका एजंडा है सत्ता हत्याना हमारा एजंडा क्या है? 25 साल में देश को विक्षिद बनाना गरीबी से मुक्त बनाना नव जवानों के सामर्थ को सबसे आगे बढ़ाना आने वाले 25 साल में करना टका की विकास यात्रा को नित्रुत देने के लिए बीजेपी एक यूवाट टीम का निर्मान कर रही है हमारी कोशिस है करना टका में बैंगलूरू जैसे अने ग्लोबल हब बन सके भारत की स्टार्ट अप करांती को करना टका लीड करता रहे आप अपने बूत के फर्स टाइम वाटर से भी जरूर मिलिये उनका एक सम्मिलन भी कर सकते हैं उनकी कोश्परदा साइकल्स परदा जैसा कारकम भी बना सकते हैं आप उन्हें भाजपा को वोट देने के लिए प्रेरित कीजिए लंबे अर्से से करना टका में बीजेपी का बड़ा जनाधार रहा है आप पूर बहुत की स्थीर बीजेपी सरकार के लिए वोट मांगेंगे तो करना टका की जनता जरूर आशिरवात देगी उनको समझाईए कि करना टके में लगातार अस्थीरता से कितना नुक्षान हुआ है और दिल्ली में पिछले नव साल से आपने मजबूत स्थीर सरकार बना इतना कि लालाब हुआ है इस बाहर भी वहाँ पर मजबूत और स्थीर सरकार बनाईए चली आईए मैंने काफी लंबी बात ली कर ली सिमुमागा के हमारे साथियों से अब दूसरा सवाल जो मुझे मिला है वो फकीर अप्पा जिंदे जी का है वो चित्रदूर का जिल्यस है और वो पूछते हैं सर हम लोग हमेशा डबल इंजिन सरकार की बात करते हैं डबल इंजिन सरकार की परिभाशा आपके लिए क्या है डबल इंजिन सरकार से करनाटर करके विकास को क्या लाब होगा चलिए फकीर अप्पा जी ने बहुत यह अच्छा सवाल पूछा है डबल इंजिन सरकार के समन में पूछा है और उसका सीधाव और साधारन मतलब है विकास की डबल रप्तार बीते नव वर्षों का देश का अनुभव रहा है कि जहाँ जहाँ बीजेपी की डबल इंजिन सरकार है वहाँ वहाँ गरीब कल्याण की योजना ये तेजी से जमिन पर उत्री है हर गरजल योजना में करनाट का देश के अगरनी राज्यों में है क्योंकि यहाँ भी भाज़पा सरकार है वहाँ भाज़पा सरकार है इसलिए संभव हो पा रहा है क्योंकि यहाँ डबल इंजिन सरकार है आपको मैं बताओं जो राज्यों में भाजपा सरकार नहीं है लोग तंत्र पे स्वाफा भी खें लेकिन करते क्या है केंद्र सरकार की कोई भी योजना उनके हां सफल नहों उनको डर लगता है कि अगर सफल हो गई तो मोदी का जैजेकार हो जाएगा कुछ लोग तो योजना से जुड़ते ही नहीं है कुछ राज्ये ऐसे हैं वो योजना का नाम बदल देते हैं स्टीकर नया लगा देते हैं देश में एक बात आप हैरान हो जाएगे गरीबों को अनाज देने के लिए वन नेशन वन राश्रकार सुप्रिम कोड को हुकम करना पड़ा क्यों क्यों कि डबल इंजिन सरकार उस राज्ये में नहीं थी देखें पी एम किसान सम्मान निजी में यहां करनाटर का सरकार चार हजार उपए अपनी तरफ से भी जोड रही है भारत सरकार चार हजार उपए दे रही है राजज़कार चार हजार उपए दोनों भाज़पा की सरकार किसान को क्या मिल रहा है दसजार उपे मिल रहा है तो हुआ नहीं डबल लाब हो आप देख रहे हैं कि बीते नव वर्षों में भारत दुनिया भरके निवेशकों के लिए महत्वपुन केंदर बना है रिकॉर्ण निवेश भारत में हो रहा है डबल इंजिन सरकार के कारां इसका बहुत बड़ा करनाटका को मिला है अगर यहां ऐसी सरकार आएगी जो बात बात पर केंदर सरकार दे लड़ती रहेगी योजनाओं को रोकती रहेगी जनता जनार्दन का जो भी हो जाए उनकी राजनिती चलते रहे हैं अगर यही हुआ तो सारे इंफरासेक्टर के पोजेस को वो लटकात साथी रहेगी हम रोड बना चाहेंगे वो जमिन संब्धन का कामीद दीरे-दीरे करेंगे तो कैसे निवेस आएगा निवेस नहीं आएगा तो करनाटका में नए रोजगार कैसे बन पाहेंगे यानि डबल इंजिन की सरकार का नरहने पर जनता पर डबल मार पड़ती हैं और आप देखिए आप सामान्य नागरिक से बात करते ये भी बता सकते हैं कि देखो वह ट्रैक्टर है। हम बहुत बढ़िया काम करता है। लेकिन ट्रैक्टर का एक पहिया आप मारूतिकार का लगा दें तो बताईए वो ट्रैक्टर चलेगा क्या। किसी के काम आएगा क्या वो खुदी अपनी उसे बरबादी करेगा रिए जैसे एक ही प्रकार की ववस्ता गति तेज देती हैं वैसे ही डबल इंचीर की सरकार गति तेज देती है चोटी चोटी बाते लोगों के साथ बैठ करके समझाईए मद्दाताओं के साथ चर्चा करके बताना चाहिए और बूत लेवल पर बताना चाहिए लंबे लंबे बड़े भाशन करने की जिम्मवरी जिसकी है वो करेंगे हम कार्यकरताओं को तो बूथ को ही जितना है और बूथ पर ही हमारी शक्ति हमें लगानी है तब डबल इंजिन सरकार का असली मतलब समाज लोगों को आ जाएगा साथियों जब भी भाजपा को वो सेवा करने का मोका मिलता है तो विकास की स्पीड और स्केल दोनों बढ़ जाती है अब जैसे कुछ पार्टिया कह सकती है कि वो जो सत्ता में थी तो वो भी आवाज से जुड़ी योजना चलाती सी तो ऐसे में भाजपा अगर आवाज से जुड़ी योजना चला रही है तो उसमें नया क्या है ऐसा बोलते है इसका ही उत्तर है स्पीड और स्केल सोच और अप्रोच अब मैं आपको बताता हूँ कि आवाज योजनाओं में हमने क्या बढ़लाव किये है मैं ये छोटी छोटी बात है इसलिए बताता हूँ कि आप कार्यकरताओं को मतदाताओं के बीच जाकर के बताने में सुभीदा हो जाएगे 2014 से पहले की योजनाओं में एक घर बनने में 300 दिन लगते थे अब हमारी योजनाओं में 100 दिन से भी कम समय में घर बन जाते हैं पहले घर का आकार 20 वर्ग मिटर होता था अब घर का आकार 25 वर्ग मिटर होता है पहले की योजनाओं में एक घर को 70-75 हजार रुपय की मदद दी जाती थी अब यह मदद एक लाख 30,000 रुपय याने करीब करीब डबल कर दी गई है इससे भी बड़ी बात यह है कि यह पैसे अब सीधे लाभारती के बैंक एकाउंट में भेजे जाते हैं कोई बिचोल यान नहीं कोई कटकी कंपने नहीं पहले की आवास योजना में लाभारती की पसंद का बिलकुल ध्यान नहीं दिया जाता था हमारी सरकार की आवास योजना में घर उसमें रहने वाले परिवार की पसंद के हिसाब से बनता है पहले की आवास योजना में चार दिवारे खड़ी करके घर देने का दावा किया जाता था आज घर बिजली नल से जल टॉइलेट एल पीजी कनेक्शन जैसी अनेग योजनाओं को साथ साथ दिया जाता है मैं आपको स्पीड और स्केल का एक और उधान देता हूं देश में देखे हिल्थ कितना महत्मपुन विश्य है आरोग्य कितना महत्मपुन विश्य है कि देश में पहलाद मैंटीन फिव्टी श्य शुरूर कैंग्रेस ने उसका भरपुर सोस्रेलिया डोल बजाते रही बज्याते रहे बस crust लेकिन दूसरा एम्स कब शुरूबा पहला तो 56 में बना दूसरा कब शुरूबा इसके बारे में कॉंग्रेस कुछ नहीं बोलती है मुँपे ताला लग जाता है आपको जानकर के हैरानी होगी दूसरा एम्स बनने में करीब करीब 50-60 साल लग दे वर्थ 2003 में जब अटल जी की सरकार आई तो उन्होंने और जादा एम्स बनाने के बारे में योजना बनाई ये योजना स्वास्त सेवाओं और मेडिकल सिक्षा में छेत्री असंतुलन को दूर करने के लिए बनाई इस योजना को भी यूपिये सरकार ने ठंडे बसने में डा और आधे अधूरे मनसे काम किया गया है किसी तरह 2014 तक देश में एम्स की संख्या बढ़ करके साथ पहुँची याद रखो यानि साट साल में एम्ष की संख्या एक से बढ़कर साथ हुई लेकिन अगले नव वर्षों में जब हम आए तो हमने देश में एम्ष की संख्या को तीन गुना बढ़ा दिया अब बताईए डबल इंजिन जरकार की ताकत है कि नहीं है अब देश में साथ नहीं बीस एम्ष है बीस इसके साथ ही देश में तीन नए एम्ष परतेजी से काम भी चल रहा है यही हाल देश में मेडिकल कॉलेजो का भी था आजादी से लेकर 2014 तक देश में medical college के संग्या 300 सी थी 400 से भी कम हमें आने के बाद पिछले नौ साल में देश में medical college के संग्या 600 से भी ज़्यादा हो चुकी है ब्रस्टा चार के खिलाब लड़ाई में भी पहले और अब में बहुत बड़ा फरक है कांग्रेस ने ब्रस्टा चार मिटाने में कोई रुची नहीं दिखाई क्योंकि वो खुद ही ब्रस्टा चार का सबसे बड़ा स्थ्रोत रही है